जाए जोहार संगवारी हो तो आज हम जाए रहा हैं कहां? मडी बाग घुमे वर्वर्या से यह हमार फाइनेंसर भाइ लेली होईने सब लोग तो हम जाए रहा हैं तो आज की वीडियो बहुत खास हुरेँ वाले हैं क्योंकि वहां के जो मंदिर है बहुत प्रशीनतम मंदिर है तो आज मैं ओला दिखाये वाले हमाप मलना तो आज वीडियो मां बने रही है तो हम निकल चुके हैं संग्वारी हो तो आप देख सकते हो करभाला मंदिर पहुंच चुके हैं जो कि मैं पहले वीडियो मां आप मलने दिखाये चुके हो अब हम जाए रहे हैं कहां मडी बाग जाए रहे हैं थोड़ा यहां से पाज़े किलुमेटर के लगबाग धूरी महें तो हम गूम चुके हैं जो कोई भी न देखो यह तो आप पिछले वीडियो मां आप आपके देख सकता हुआ है राइच अच्छा वह मली बाग के लिए कौन से रस्ता है हां हां पास में कौन से पढ़ेगा है नहीं जो कंफर्म बताए कौन से रस्ते से हम लोग जाएं है यहां से जा सकते हैं न जो सीधा रस्ता हो कौन सा है कि कि इसी रोड नो है तो वाइस हम लोग रास्ता भोल गह रहे हैं से चाचा मन से पूछे हैं जो पताएं तब हम सीधा आगे बढ़ रहे हैं और कुछ देर बाद आपका यहां दूर भी नहीं है पास पढ़ते ता संवारी हो बहुत टाइम के बाद यार पास कुछ न screaming लेकिन हम रास्ता भूलत भूलत भटकत भटकत बहुत टाइम के बाद यहां तक पहुंचे हैं काफी वक्त लगए लगवग लगवग हमें आदा घंटा लगई च्यार और यहां हमार पीछे आप देख सकते हो जी मड़ी बाग के दर्संद प्रचीनतम मंदिर है यहां कि कतना सांदार बेवस्ता है यहां आप देख सकता हो बड़ा अच्छा लगते यार इहां पार्स में सबसे पहले तो यह एक कुणा है सबसे पहले मैं इला आप मलना दिखावाई चाहाथ हो काहे कि सबसे फश्ट में यही दिखित मोला देखा था जी मेरे मोर पीछे यह कुणा है और यह फेड़ यहां से आप देख सकते हो अंदर देख थो है तो अरे बाहुत गही दखा है यार बहुत गही रखाई है हुआ लेकिन मेरा से बहुत नेने मेरा से फ्रग बहुत नहीं है भाई के सबसे पहले मेरा प्राहब क na कर इए चारंगर मेरा की सबसे अहां और पर सुद्धर है अब हम मंद्र प्रांगड में अंदर चलते हैं यहां के पंडित पुजारी हुई उन्से हम बात करके पूचाब कि यहां के इतिहास का है का है कि इखर बारे मताए सें कोई नहीं जाने कि ये लाग कौन मनाई इसे हैं अब लेकिन पुरा टत्तों के विभाग भी जीव टाइप में थोड़ा बहुत लगते और पुराना पत्थर भी है और फिर यहां आप देख सकतो काफी सौंधार बिवस्था है यहां हम चपन चपन उतार देहन एकर बाद अब यह फर्ष्ट में चलते हैं यहां जब चड़े के बाद आप मनला सबसे फर्ष्ट में बज प्राचीनतम मंदिर है यह बतन बुल जाता एकर बाद जा आप मनला मैं दिखावत चाहता हूं बाजु में जो मंदिर है यहुल्य मैं आप में दिखावत हूं काफी बहुत अच्छा लगते यार यह भी एक तो यहां साहित तक हां भैरों बाबजी हैं लगते और उनकर कु जो कि यह वैरवावाक मंदिर है आप देख सकते हो जी वैर वावावाक मंदिर है और फेल अब अनदर अब हम जो नमेर मंदिर है उह हँँ प्रवेस्करथन आज कर कि हकीकत मा जहां कि इतिहास काचीजला मंदिर काचीज दरसाथ है यह एक इतिहास का है अब इकर उत्तर तो हमारा पास नहीं है और साय तक यहां को नव पंडित पुजारी भी नहीं है तो देख था इंचोरन ला देखिया इन चूतियन ला यह आरे मारे जफ से आई ने तब कि यहां कुछ को faut tí मैं बटाए कि मंदिर आपन जी से मन्दिर मने हैं वह वही प्रकार मैं बने है अब यहां मैं देख रहे हों कि इहां कुछ sexual मूर्थी भी है जो कि हमार भारत के खजुराहों मा हैं अब यहां sexual मूर्थी भी है अब यहां तो देखके यार बड़ा अच्छा लग थे यार मुला यार ये सुन्दर यहां के जो प्रचीद्टम गुलाकृति रही सबसे पहले में बाहर के तोर को आथ हूँ और फिर ये भी साइद सेर रहिस लगते मुला अच्छा समझ नहीं आते कहा है कि खिर मुंडी-उंडी सब तूट गई यहार है यह मैं पत्तर अनला भी छूपा रहा हूं भाई सब कुछ और यहां नाना फ्रिकार के बहुत सारे मू पर मुला आज तक एक बात मुला समझ नहीं आई कि प्रचीन कालमा मंदिरन्म सेक्ष्वल मूर्ति बनाए के पीछे का राज रही आखिर वो लोग का चीज ला दरसाय चाहत रहें यह चीज तु मुला पता नहीं है बाकी यहां जो देख रहे हैं भाई बस आप मुला दिख सेक्ष्वल मूर्ति हैं बहुत सारे सेक्ष्वल मूर्ति आप मनला दिखत भी भाई दिखत होई संगवारी हो कि यहां अव फिर कि देखाओ जी कितना उंपर तक ऐसे करके देखना पर थ्यार हमनला आर रहा है बहुत उच्छ अव लेकिन यहां के अब अंदर कि मैं आप मनले दिखावा चाहतूं कि अंदर कि अंदर कितना कमरा मतलब कितना बड़ा जगे है मंदिर तो बहुत बड़ा है लेकिन एक अब यहां अंदर आ हैं यहां बोले बाबा के सिविलिग वह वह उपर यहां यहां तो इतना जगए इतना लगबग लगबग कितना कही जगार बहुत छोट जगह है लगबग लगबग मुश्किल से 10-20 अदमी आज सकते हैं अतना बड़ा मंदिर है लेकिन एक छोटी सी बस सब्सक्तू कि भूप नगया है लेकिन एक अष्टकू झालना बड़ा णस पुष्ट जग्या है लेकिन से झाल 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 यहां बाजु माँ एठ अव मूर्ती है जो की यह भी सिर्फ संकर के मूर्ती है स्वाथ माँ गडेद भगवान ही बैठे अब जब तक तो इखार भाई अब मंदिर खुद जीता जागता सबूत ख़रे हैं और खाली दिया इतना दिया और या नारियल भाई देख सकतो यार एक जंगल के किनारे एक मंदिर है और इतना बताते हैं कि जब इहां सावन जब स्टार्ट हो थे तो इहां बड़ा विसाल भंडारा हो थे हर संबार खा अव पूरा जिल्लमा एक नियोता पूंचाय जाते कि भंडारा के और काफी ज़्यादा भीड रही थे करके बतावात भी है और फेर काफी ज़्यादा महौल रही अगर देखा अगर अगर हमार मरिया में ही अगर रहना हो ही तो सावन संबार ज़रूर यहां है के अटेंड कर वो और देखा अभी तीन महीन एक बाद साथ हमारा ट्रांसफर भी होई वाले है तो अभी कुछ नहीं कह सको और बाकी तो देखाओ जी कितना सांदार है तो हम तो बहुत पहले निकल गए रहे हैं वहां से लेकिन बुलाद बटकत पहुचें तब बहुत टाइम हो गए रही से अब समय भी हो चुकी जे और फिर हमार जाय के बेरा भी हो चुकी जे तो अब केमरा में थोड़ा साब भी नहीं आते तो आप संगवारी हो आज की ब्लॉगला हम इहां समाप्त कर्थन और यदि वीडियो पसंद आ होई प्लाइक कमेंट सेयर और सब्सक्राइब सब कुछ कर देया जी और फेरे विलाएक नौ वीडियो मा अभी पास में एक सगरा मंदिर भी है उहां भी जायला बाकी है पर व और मरीय में मरिया से विकरणडर विकरणडर से सीधानडरी विंकरणड़ि के रोड मा जिंकर रोड से कहां आयम एक ग्रीन डाबा कर्थे एक अयकर रास्ता है दिहां ले फ्रस्ट एार शोट है के पर सीधा मंदिर अप मैंHAHA मैं आपके समय तभी ले सकता बड़ा असानी से यह तक पहुंच सकता जी तो जै जोहार अब इंतिजार करें एक नवा वीडियो के अब यह समप्त कर्थन